नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग आवर्त सारणी से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। वैसे तो ये सेकंड पार्ट है, पार्ट वन मैंने पहले ही ऑलरेडी आप लोगों को करा दिया है, जिसमें मैं आपको पैंतीस क्वेश्चंस कराया था। इस पार्ट में भी मैं आपको कुल पैंतीस क्वेश्चंस कराऊंगा, जो कि टोटल सत्तर क्वेश्चंस हो जाएंगे। अगर आप लोग पार्ट वन नहीं देखे हैं तो आप लोग जो है पार्ट वन पहले देख लीजिए, मैं आई बटन पे यहाँ पे दे दूंगा, आप जा कर के चेकआउट कर लीजिए। पहले पार्ट वन देख लीजिए, फिर पार्ट टू आराम से देख लीजिए। कुल सत्तर क्वेश्चन हो जाएगा जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और जो पूछे जाने के चांसेस हैं, ठीक है। तो उसको पहले जा कर के देख लीजिए पार्ट वन को, और ये सेकेंड पार्ट जरूर कर लीजिए, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी के पाँचवें आवर्त में कितने तत्व होते हैं? सबसे पहले फ्रेंड्स ये आवर्त और वर्ग आप लोग क्लियर कर लीजिए। जो भी खड़ी लाइन आपको दिखेगी उसको वर्ग कहते हैं, जो लेटी हुई लाइन दिखेगी वो आपको आवर्त कहना है उसको, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स होता क्या है, आप लोग यहाँ पे एक periodic table देख रहे होंगे, इसमें जो आप लाइन ऐसे ऐसे वाला देख रहे हैं खड़ी लाइन, ये आपका वर्ग है, ठीक है। अगर आप लोग ऐसे देखेंगे लेटी हुई लाइन, तो लेटी हुई लाइन में आपको ये आवर्त कहलाएगा, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। आवर्त की संख्या कुल सात है, वर्ग की संख्या कुल आठ है मॉडर्न periodic table में, ठीक है। अब बात हुई यहाँ पे पाँचवें आवर्त की, तो पहला ये हो गया, दूसरा, तीसरा, चौथा और पाँचवा। पाँचवा इस आवर्त में पूछा गया है कितने तत्व हैं, तो टोटल जो है यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा अट्ठारह। देखिए खड़ी लाइन तो आपका कुल अट्ठारह ही है, तो यहाँ से यहाँ तक आपको जाने में कुल जो है अठारह ही घर आपको जाना पड़ेगा। तो इस तरह से हो गया कि हाँ आपको अठारह जो तत्व मिलेगा पाँचवें आवर्त में, ठीक है, इतना आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे देखते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी में सत्रहवें वर्ग को क्या कहा जाता है? वर्ग मतलब खड़ी लाइन, आपको सत्रहवां जो है खड़ी लाइन में जाना है, उसको क्या बोला जाता है वो आपको बताना है। सत्रहवां जो यहाँ पे है, ठीक है, ये लास्ट से पहले वाला। तो देखिए फ्रेंड जो सत्रहवां ग्रुप है उसको हम लोग हैलोजन ग्रुप बोलते हैं, ठीक है, जिसमें फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये सभी जो है तत्व आते हैं। अगला है, सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यूरेनियम। जो सबसे भारी प्राकृतिक तत्व है फ्रेंड्स वो यूरेनियम है, इसको आप लोगों को ध्यान में रखना है। आगे है, धातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है वो कौन है? तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर ए, पारा। पारा जो है वैसा धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, ठीक है। आगे है कि वो धातु जो द्रव अवस्था में पाया जाता है वो कौन है? तो ब्रोमीन जो है इसका राइट आंसर होगा। देखिए अगर धातु पूछा जाए कि धातु में द्रव अवस्था में कौन है तब पारा, लेकिन अधातु पूछा जाए तब आपको बताना है ब्रोमीन जो कि द्रव अवस्था में पाई जाती है।
आगे है आवर्त सारणी के छठे आवर्त में, देखिए वहाँ पे आपने ऊपर में पांचवा आवर्त किया था, इसमें बोला गया है छठे आवर्त में कुल कितने तत्व हैं। जब आप छठे आवर्त यहाँ पे आएंगे तो आप ऐसे जब काउंटिंग करेंगे फ्रेंड्स तो आपको कुल बत्तीस को जो देखने को मिलेगा। आप बोलोगे वो कैसे? देखिए आप यहाँ पे ये वाला लाइन जब आप काउंटिंग करोगे तो यहाँ से यहाँ जो जो गैप आपको दिख रहा है ये आपका नीचे वाला लाइन है, ठीक है। इसको भी आपको काउंटिंग करते हुए जाना ये नीचे वाला को, ठीक है, ध्यान रखना। ये जो आपको गैप दिख रहा है इसका जो है तत्व जो है यहाँ पे उठ के आया है, फिर नीचे जो आपको येलो दिख रहा है ये येलो वाला यहाँ पे उठ के आया है, ठीक है। तो ये सभी जो एक ही लाइन में है ऊपर वाला, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। तो जब आप इसे काउंटिंग करोगे तो आपको कुल बत्तीस जो है तत्व देखने को मिलेंगे, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। मैं आपको बता देता हूँ, पहला जो आपको देखने को मिलेगा वो आ, दो मिलेगा, फिर दू, दूसरे आवर्त में आठ, तीसरे आवर्त में आठ, और जो आगे आएंगे तब आपको मिलेगा अट्ठारह चौथे आवर्त में, पाँचवें आवर्त में भी अट्ठारह, लेकिन आप छठे आवर्त में जाएंगे जब तो आपको बत्तीस, और सातवें आवर्त में आपको बत्तीस प्लस जो है तत्व देखने को मिलता है, बत्तीस प्लस, ठीक है। लेकिन छठे आवर्त में आपको बत्तीस ही तत्व देखने को मिलते हैं, ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन यहाँ से काफ़ी पूछा गया है। आगे है आवर्त सारणी के किस समूह को जीरो या शून्य समूह कहा जाता है? तो आपको पता होगा जो अठारहवां ग्रुप है, जो सबसे लास्ट में जो खड़ी लाइन है, उसमें जो जितने भी तत्व हैं उस उस तत्व के सभी जो वर्ग होते हैं, उस तत्व के जो वर्ग हैं उसको हम लोग शून्य समूह कहते हैं, अर्थात अठारहवें ग्रुप के वर्ग को हम लोग शून्य जो है ग्रुप कहते हैं या समूह कहते हैं। देखिए जिसमें helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन जो है ये अक्रिय गैस हैं। आगे है सोडियम धातु को रखा जाता है, किसमें रखा जाता है? तो जो सोडियम धातु होता है उसको हम लोग केरोसिन तेल में डुबोकर रखते हैं। आगे है चाकू से काटी जा सकने वाली धातु कौन सी है? तो चाकू से जो काटी जा सकने वाली धातु है इन सभी का आंसर जो है तीनों होगा, ठीक है। सोडियम, लिथियम, पोटेशियम इन सभी को चाकू से काटा जा सकता है। आगे है किस धातु में धातुई चमक पाई जाती है? तो आयोडीन में जो है वो धातुई चमक पाई जाती है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट, आवर्त सारणी में किस तत्व की उच्चतम इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है? तो जो आवर्त सारणी में वो कौन सा तत्व है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी क्लोरीन। क्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है फ्रेंड्स वो बहुत ही ज़्यादा होता है, यानी कि सबसे ज़्यादा होता है। आगे देखते हैं, आगे है आवर्त सारणी में यानी कि आवर्त सारणी के तीसरे और चौथे समूह का जो सामान्य गुणधर्म है वो कैसा है? तो देखिए बोला गया है यहाँ पे तीसरा और चौथा समूह का, यानी कि तीसरा और चौथा वर्ग का जो होता है वो कैसा है, तो आपको ध्यान रखना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अम्लीय होता है। कैसा होता है? अम्लीय। आगे है न्यूलैंड्स के समय जो ज्ञात तत्वों की संख्या थी वो कितनी थी, ये आपको बताना है न्यूलैंड्स के समय। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि छप्पन। छप्पन जो है न्यूलैंड्स के समय ज्ञात तत्वों की संख्या थी।
आगे है आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों को क्या कहा जाता है, यानी कि बोला गया ऐसे क्षैतिज मतलब ये लेटी हुई लाइन। अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि लेटी हुई लाइन या क्षैतिज लाइन को आवर्त कहते हैं। क्या कहते हैं? आवर्त। और खड़ी लाइन ऊर्ध्वाधर को हम लोग क्या कहते हैं? वर्ग। ठीक है, ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में ये सभी पूछा गया है, ध्यान में रखिएगा। आगे है आवर्त सारणी में ऊर्ध्वाधर कतारों को क्या कहा जाता है, तो अभी जस्ट मैंने आपको बताया इसको ऊर्ध्वाधर को वर्ग कहते हैं और क्षैतिज को आवर्त कहते हैं। आगे मेंडलीफ के समय ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी थी? देखिए फ्रेंड्स, ज्ञात तत्वों की संख्या कुल तिरसठ थी और जब न्यूलैंड्स था उस उस टाइम जो है छप्पन था, लेकिन मेंडलीफ के समय कुल ज्ञात तत्वों की संख्या तिरसठ थी। ठीक है, आगे है अक्रिय जो गैस है वो हीलियम, वो किस ब्लॉक में का सदस्य है? जो अक्रिय गैस हीलियम है जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा है फ्रेंड्स, वो किस ब्लॉक का तत्व है? तो आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स, ये जो आप पहला लाइन देख रहे हैं यहाँ से दो, दो वर्ग, ये है आपका एस ब्लॉक। इधर जो आता है आपको यहाँ पे, यहाँ पे आएगा पी ब्लॉक, बीच में आता है आपका डी ब्लॉक, और नीचे जो आपको ये दोनों दिख रहा है ये आता है दोनों एफ ब्लॉक में। ठीक है, तो पूछा गया कि अक्रिय गैस, तो हीलियम तो आपको इस साइड में, राइट साइड में, तो राइट साइड जितना भी आपको तत्व मिलता है ये सभी में से इतना सा में ये सभी जो आपका पी ब्लॉक का है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर ए यानी कि पी ब्लॉक। ठीक है, यानी कि यहाँ पे हीलियम बोला गया है किस ब्लॉक का है, सॉरी हीलियम जो है आपका जो है एस ब्लॉक में आ जाता है। ठीक है, ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा एस ब्लॉक, क्योंकि जब आप हीलियम का आप लिखते हैं तो वन एस टू आता है, वन एस टू यानी कि हीलियम का होता है परमाणु संख्या दो, तो इसलिए जो है हीलियम जो है आपका एस ब्लॉक में आ जाएगा, पी ब्लॉक में नहीं आएगा। ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। ठीक है, बाकी ये सभी जितना भी आता है ये सभी, ये सभी आपका पी ब्लॉक में है। ठीक है, चलिए आगे, हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैस किस ब्लॉक के सदस्य हैं? जी बिल्कुल, हीलियम को आप सिर्फ छोड़ देना है, ये जो है एस ब्लॉक में आता है, बाकी जो भी आपका ये बचा है ये जो है आपका आता है पी ब्लॉक में, यानी कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पी ब्लॉक में आता है। आगे आवर्त सारणी में किसी आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर परमाणु के आकार में क्या परिवर्तन होता है? तो देखिए आपको जाना किधर से, बाएँ से दाएँ जाना है। जब आप बाएँ से दाएँ जाएँगे तो परमाणु का जो आकार होता है फ्रेंड्स वो घटता है, और जब आप ऊपर से नीचे आएँगे तो परमाणु का आकार क्या होगा, बढ़ेगा। ध्यान से सुनिएगा, जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हैं तब परमाणु का आकार घटता है, जब टॉप टू बॉटम आते हैं आप यानी कि ऊपर से नीचे जब आएँगे तब परमाणु का आकार जो है, त्रिज्या जो है वो बढ़ता है। ठीक है, दोनों में अंतर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा घटता है, क्योंकि हम लोग जो है बाएँ से दाएँ जा रहे हैं तो इसलिए जो है परमाणु की त्रिज्या जो है या आकार जो है वो घटेगा। ठीक है, आगे है आवर्त सारणी के किसी वर्ग के ऊपर में, यानी कि किसी वर्ग में ऊपर से नीचे, अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि ऊपर से जब आप नीचे जाएँगे तो परमाणु का आकार या त्रिज्या जो है क्या होगा, वो बढ़ेगा। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं अक्रिय गैसों की संख्या कितनी है।
तो अक्रिय गैस जो आप जानते हैं helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये जो है छह तत्व हैं। आप छह तत्व कहाँ पे, तो आप यहाँ देख लीजिए helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये छह तत्व जो है आपका जो है अक्रिय गैस में आता है, जो कि ग्रुप आठ अठारह में है। किसमें? अठारह में। आगे है अक्रिय गैसों की संयोजकता कितनी होती है, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन होता है लास्ट में, जो कि अब जो संयोजकता यानी कि उसमें क्रिया करने के लिए वो इसमें जो लास्ट में कितना होता है, तो इसमें जीरो होता है, ठीक है। आपका संयोजकता जो एक भी नहीं होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, जीरो, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे है किस अक्रिय गैसों का जो है उपयोग विद्युत बल्ब में किया जाता है। कौन सा ऐसा अक्रिय गैस है जिसका उपयोग विद्युत बल्ब में किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा आर्गन। आर्गन का उपयोग विद्युत बल्ब में किया जाता है। आगे है किसी तत्व के परमाणु के अंतिम कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या कहलाती है। क्या कहलाती है? किसी भी परमाणु का जब इलेक्ट्रॉन जो होता है अंतिम कक्षा में, वो इलेक्ट्रॉन क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि संयोजी इलेक्ट्रॉन। जो संयोग जो, जो भी फ्रेंड्स अणु बनता है, जो भी यौगिक बनता है, वो संयोजी इलेक्ट्रॉन के द्वारा ही बनता है, ठीक है। आगे है आधुनिक आवर्त सारणी में टेढ़ी मेढ़ी रेखा किसे अलग करती है? आधुनिक आवर्त सारणी में टेढ़ी मेढ़ी जो रेखा है वो किसे अलग करती है? तो धातुओं को और धातुओं से अलग करती है। आगे है किसी एक वर्ग में के सभी तत्वों में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। किसी जो भी एक वर्ग है, चाहे वर्ग एक हो, वर्ग दो हो, वर्ग तीन हो, जब भी कोई भी वर्ग हो, अगर सेम वर्ग का सभी तत्व हो तो उसका संयोजी इलेक्ट्रॉन क्या होगा? समान रहेगा और समान रहेगा बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, समान रहेगा। जो संयोजी इलेक्ट्रॉन है वो समान ही रहेगा। कहने का यह मतलब है फ्रेंड्स, अगर मान के चलिए आप ग्रुप वन में, ग्रुप वन का आप तत्व है, अगर संयोजी इलेक्ट्रॉन एक है तो सभी जो जितना भी तत्व होगा ग्रुप एक, एक में सबका संयोजी इलेक्ट्रॉन एक आएगा, ठीक है। इतना आपको ध्यान में रखना है, यही आपको समझ के चलना है। आगे गैसीय अवस्था में पाया जाने वाला हैलोजन कौन सा है जो गैस अवस्था में पाया जाता है? इसका right answer option number A chlorine. Chlorine जो है ये गैसीय अवस्था में पाया जाता है। आगे है ठोस अवस्था में पाया जाने वाला हैलोजन कौन सा है जो ठोस अवस्था में पाया जाता है? तो आयोडीन आप लोग जानते होंगे ये ठोस अवस्था में पाया जाने वाला तत्व है। आगे है कौन सा अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, ध्यान में रखिएगा। तो कौन सा गैस जो है वायुमंडल में नहीं पाया जाता है? तो रेडॉन जो है नहीं पाया जाता है वायुमंडल में। आगे है वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है? इसका राइट आंसर होगा A option number argon. Argon जो है सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला अक्रिय गैस में है। आगे है आर्गन की खोज किसने की? तो आर्गन की खोज जो है वो रेमजे ने किया था। किसने? रेमजे ने। आगे है सर्वाधिक यौगिक बनाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है? तो इसका भी राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जेनॉन, ठीक है। जेनॉन जो है सबसे ज़्यादा यौगिक बनाने वाला अक्रिय गैस है, ठीक है। अगर अक्रिय गैस में बात करें तो जेनॉन सबसे ज़्यादा यौगिक बनाता है।
आगे किस अक्रिय गैस का उपयोग रेडियोथेरेपी में कैंसर रोग के इलाज में होता है या किया जाता है? इसका right answer option number C radon. Radon का उपयोग जो है कैंसर के इलाज में रेडियोथेरेपी के रूप में किया जाता है। आगे है आर्गन का द्रव्यमान कितना होता है? तो आर्गन का द्रव्यमान जो है वो चालीस होता है। कितना? चालीस, ध्यान में रखेगा। आगे है हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैसों की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी आठ। जो बाह्यतम कक्षा होता है फ्रेंड्स, जो भी अक्रिय गैस होगा, हीलियम को केवल छोड़ करके जो भी नियन है, आर्गन है, क्रिप्टन है, जेनन है, सबका जो बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होगा फ्रेंड्स वो आठ होगा। कितना? टोटल आठ, फुल फिल। ना तो वो किस कोई से लेगा नहीं देगा, इसलिए जो इसका संयोजी इलेक्ट्रॉन होता है फ्रेंड्स जीरो होता है, क्योंकि आपने जस्ट अभी ऊपर में देखा होगा कि जो अक्रिय गैस है उसका संयोजी इलेक्ट्रॉन कितना होता है? जीरो। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो इस तरह से मैंने आपको फ्रेंड्स सभी क्वेश्चंस का आंसर करा दिया, जो कि कुल सत्तर क्वेश्चंस हो गया कंप्लीट। ठीक है, उम्मीद है आपको ये सभी सीरीज जो अच्छा लगा होगा। मैं science का आपको कंप्लीट करा दे रहा हूँ वीडियो। अगर चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए फ्रेंड्स। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।